आरती ने छोटू के मौत का धंधा बना लिया है और वो उस धंधे से ऐसा तमाशा कर रही है कि वो उससे लाखों रुपए कमा रही है। जानते हैं कैसे? अगर कोई लड़की फेसबुक पे लाइव आए और लाइव आके अपने सुहाग रात की कहानी बताए तो उसे धंधा न कहा जाए तो क्या कहा जाए?
सुहागरात रात हो गया। वो तो हुई, वो तो जिस रोज शादी हुआ तो उसी रोज हुआ, तो इसमें पूछने की क्या बात है।
आपको एक एक बात बताएंगे, लेकिन उससे पहले ये कि जब पूरे बिहार में सिर्फ और सिर्फ आरती छोटू का न्यूज चल रहा था, जब हर एक पत्रकार आरती के घर पर डेरा डाल के बैठे हुए था, हर एक पत्रकार आरती के मुंह में माइक घुसेड़ रहा था, तब भी हमने आरती छोटू से रिलेटेड एक भी न्यूज कवर नहीं किया, क्योंकि जो कहानी हम सबके सामने आई थी उसके लिहाज से आरती बिल्कुल सही थी। आरती का प्यार करना सही था, आरती का प्यार करके घर छोड़ के जाना सही था, यूट्यूब चैनल बनाना सही था, आरती का मोनू से शादी करना भी सही था। और जब मैं ये बातें कह रहा हूं तो इसे प्रूफ भी करूंगा कि कैसे। बताइए जरा, कौन लड़का है जो किसी लड़की से बात नहीं करता है, या कौन लड़की है जो किसी लड़के से बात नहीं करती है, या कौन लड़का और लड़की है जो दोनों शादी से पहले आपस में मिलते नहीं हैं, सिनेमा हॉल देखने नहीं जाते हैं, फिल्में नहीं दे-, देखते हैं, पार्क में नहीं जाते हैं। सब कोई करता है, हर कोई। आरती ने भी वही किया। लेकिन जानते हैं इसमें खेल कहां हुआ? खेल वहां हुआ जब हमें बताया गया आरती के द्वारा कि भाभी ने आधी रात को छोटू को बुलाया और बुला के पूरे परिवार वालों ने मिलके मार दिया। जबकि इस कहानी का सच यह था कि छोटू को आधी रात में भाभी ने नहीं, आरती ने खुद बुलाया था और आपत्तिजनक हालत में दोनों शायद पकड़े गए होंगे। इसके बाद परिवार वालों का गुस्सा सातवें आसमान पे था और उन्होंने छोटू को मार दिया। इतना तक तो फिर भी ठीक था, इतना अगर आपके साथ हो जाए या किसी लड़की के साथ तो वो पागल हो ही जाएगी और वो सब कर देगी अगर बहादुर होगी तो, जो आरती ने किया। और आरती ने वही किया, वो छोटू के घर चली गई, गुस्से में जाके छोटू के यहां रहने लगी। लेकिन जानते हैं आरती ने इस प्यार और मौत को धंधा कब बनाया? उसने धंधा तब बनाया जब यूट्यूब चैनल खोला और उस यूट्यूब पर घड़ियाली आंसू बहाने शुरू किए। आंखों में आंसू लेके इमोशनल गाने, इमोशनल गाने गा के वो छोटू के मौत को भुना रही थी। आरती जान रही थी कि पूरे बिहार का सेंटीमेंट हमारे साथ है, पूरा बिहार हमारे प्रति अभी इमोशनल है, तो मैं इमोशनल काम करूंगी तो लोगों को लगेगा कि आरती पर कितना दुख बीत रहा है। और आरती ने वही किया। आरती आंखों में आंसू लेके डांस करने लगी, गाने बनाने लगी, क्या खाना बना रही हूं, क्या पका रही हूं, सब करने लगी और उस पे व्यूज भी आने लगे। यहां तक तो फिर भी ठीक था। आरती ने फिर मोनू से शादी की और शादी करने की सबसे बड़ी वजह है, वजह यह नहीं कि आरती ने कह दिया था कि हम तो सोनू की विधवा, हम तो छोटू की विधवा बन के रहेंगे, तो फिर उसने शादी क्यों कर ली।
अरे सर, कोई परिवार वाला कुंवारा किसी लड़की को अपने घर में क्यों रखेगा? वो नहीं रखेगा, किसी भी हाल में नहीं रखेगा। परिवार वालों ने मोनू से शादी करा के आरती की कोई गलती नहीं की और आरती ने भी मोनू से शादी करके कोई गलती नहीं की। अगर आप इसे निष्पक्ष तरीके से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि मैं ये बात क्यों कह रहा हूं। लेकिन फिर दोनों ने शादी की और वो शादी की वीडियो यूट्यूब पर अपलोड किया। अपलोड करने के बाद उस पर व्यूज आए और इसके बाद आरती ने पत्रकारों के पास फोन किया। सर एक बार फिर से सुनिए, पत्रकार जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में गए थे उनमें से कईयों के पास आरती ने फोन किया था और फोन करके बुलाया था कि हम इंटरव्यू देना चाहते हैं, और आरती ने सबका वीडियो बना बना के यूट्यूब पर अपलोड कर रही थी। आरती, एक कहानी हम सबके सामने आ रही थी कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में आरती के साथ झगड़ा हो गया, ये हो गया, वो हो गया। वो सारी वीडियोस यूट्यूब पर आरती ब्लॉग के तौर पर डाल रही थी कि आरती प्रेस कॉन्फ्रेंस करती हुई, प्रेस कॉन्फ्रेंस में आरती के साथ हुआ झगड़ा, पत्रकारों ने पूछे उल्टे सवाल, मतलब समझ रहे हैं, आरती इन सबका मजा ले रही थी। वो छोटू के मौत को भुना रही थी, छोटू के नाम पे वो व्यूज ला रही थी और वो उससे पैसे कमा रही थी। और यही दुख की बात है, अगर आप अपने वीडियोस बनाते तो कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन छोटू की मौत को भुनाना यह धंधा ही है। यहां तक तो फिर भी ठीक था, एक बार के लिए हम बर्दाश्त कर सकते थे कि आरती ने समझा कि हम गरीब परिवार से बिलोंग करते हैं, पैसे कमाने के जुगाड़ नहीं है, तो यूट्यूब पे चैनल बना लेते हैं और छोटू के नाम पे नाम हो गया है तो वीडियो चल ही जाएंगे। तो फिर छोटू के मौत का इसने धंधा बनाया और उससे तमाशा करने लगी और उससे वो पैसे बनाने लगी। लेकिन कल एक ऐसी वीडियो हमारे पास आई जिसे देखने के बाद यकीन मानिए मैं हतप्रभ था, और आप भी सुनेंगे तो आप भी सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि ये किस तरह की घटिया मानसिकता है, ये किस तरह का बहायापन है। क्योंकि वो लाइव कर रही थी और लाइव में कुछ सवाल पूछे जा रहे थे। उस सवाल में किसी ने पूछा कि जो अपने मां बाप की नहीं हुई वो किसी और की क्या होगी। आरती इसका बखूबी जवाब देती है। इसके बाद फिर किसी ने पूछा कि सुहाग रात मना ली, आरती इसका भी जवाब देती है और आरती कहती है कि सुहाग रात तो उसी रात में बना ली है जिस रात में शादी हुई। यह भी कोई पूछने वाली बात है? अरे आरती, वो पूछने वाली बात नहीं, वो पढ़ने वाली भी बात नहीं है, वो जवाब देने वाली भी बात नहीं है। और जब तुम इसका जवाब दे रही हो तब समझ में आता है कि तुम्हें यूट्यूब के कीड़े ने कितने जोर से काटा है। तब यह समझ में आता है कि तुमने छोटू के नाम पे कितना बड़ा धंधा कर रही हो और उस धंधे से कितना तमाशा कर रही हो और उस तमाशे के नाम पे लोगों को मूर्ख बना के कैसे पैसे कमा रही हो। ये जाहिल गंवारपन और बेहायापन की हर हद पार इसी को करना कहते हैं। क्योंकि यकीन मानो, अगर छोटू तुम्हारे मौत में मारा, तुम्हारे प्यार में मारा नहीं जाता ना, तो तुम्हें कोई जानता नहीं, और तुम्हें कोई जानता नहीं तो इस तरह का बकवास व्लॉग वीडियो तुम्हारा कोई देखता नहीं। लेकिन तुमने छोटू के नाम पे धंधा किया, उस धंधे को तमाशा बनाया और तुम्हारी आग में एक लड़का झुलस के मर गया। मैं इतने दिनों तक चुप इसीलिए था क्यों, क्योंकि मैं आरती की एक एक मजबूरी को समझ रहा था।
लेकिन आरती का जो चेहरा सामने आया है ना, उससे पता चलता है कि लड़की हूं, कुछ भी कर सकती हूं।